Hello friend, welcome my YouTube channel best of me. So मैं खुशी लेकर आई हूँ। हम्म आज मैं कोई भी वर्कआउट वीडियो लेकर नहीं आई हूँ। आज मैं विश करने आई हूँ वुमेंस डे पे। So happy women's day to all of you. और जो मेरी बहुत सुंदर, बहुत प्यारी जो भी लड़कियाँ हैं, सिस्टर हैं, माताएँ हैं, फ्रेंड्स हैं मेरी, और जो भी इन the world जो भी लड़कियाँ, लेडीज़ हैं, उन सभी को मेरी तरफ से happy international women's day. So friends, आज मैं आपके साथ कुछ बातें जो है वो शेयर करूँगी। देखिए, मैं हमेशा जो है वो बात नहीं करती किसी अदर की, क्योंकि बाकी सब चीज़ें हमें पता रहती हैं। मैं यहाँ पे ये काउंट नहीं करवाऊँगी कि कितनी हमारी देश की जो बहुत बहुत अच्छी अच्छी लेडीज़ हुई हैं, बहुत अच्छे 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 अचीवमेंट उन्होंने करी है, तो इसमें कोई भी बात जो है वो बताने वाली नहीं है, वो सभी लोग जानते ही हैं। मैं बात करूँगी सिर्फ और सिर्फ उन लड़कियों की, जब वुमेन, जो भी वुमेन्स हैं उनकी बात करूँगी जो अभी भी अभी भी जो है वो अपनी लाइफ में जो है डिसीज़न नहीं ले पाती, चाहे वो फिर किसी डर के कारण हो, चाहे वो आ, हमारी जो सराउंडिंग में सोसाइटी है उनके कारण हो, या फिर वो अपनी फैमिली का कोई किसी चीज़ का डर हो, उस चीज़ की वजह से वो जो आ, कई लोग लड़कियाँ जो हैं वो घुटन में रहती हैं, कोई अपनी लाइफ में अच्छे से डिसीज़न नहीं ले पाती और चाहती हैं कि हम लोग, वो लोग आगे बढ़ें, लेकिन उनको डर है किसी चीज़ का। वो हमेशा एक बात याद रखें अपनी लाइफ में कि जो हमारे आसपास जो लोग हैं, अगर हम अच्छा करेंगे वो तब भी बोलेंगे, अगर हम बुरा करेंगे वो तब भी बोलेंगे। तो आपको डिसाइड करना है कि आपने अपनी लाइफ में कैसे आगे बढ़ना है, कैसे अपने डिप्रेशन को, अपनी एंग्जाइटी को दूर रख के आपने अपनी लाइफ में अपने ऊपर एक आ, किसी विदाउट किसी के ऊपर डिपेंड हुए इंडिपेंडेंट लाइफ जीनी है। देखिए, जब एक लड़की जो है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो जाती है, खुद अपना खर्चा खुद कर सकती है, कमा सकती है, तो फिफ्टी परसेंट प्रॉब्लम जो हैं लेडीज़ की तभी ही खत, उसी टाइम ख़त्म हो जाती हैं। सो मैं ख़ुद भी आ, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रही हूँ। डिप्रेशन, एंग्जाइटी, बहुत सारी चीज़ें मैंने देखी हैं अपनी लाइफ में। बट मैंने एक बात सीखी है कि हमारी लाइफ में जो दुख आते हैं, हमारी लाइफ में जो ऑब्स्टेकल्स, प्रॉब्लम्स आती हैं, वो हमेशा रहती हैं। आप सोचोगे कि आ, वो आज हैं और तो कल नहीं होंगी, मेरी लाइफ सुधर जाएगी तो अच्छी हो जाएगी, तो शायद नहीं होंगी। लाइफ में अप डाउन जो है वो चलते रहते हैं, प्रॉब्लम्स आती रहेंगी, लेकिन हम लोगों को इतना ज़्यादा मजबूत बनना है, इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनना है ताकि आने वाली कोई भी प्रॉब्लम हो उससे हम लोग जो है वो अच्छे से डट करके अच्छे से स्ट्रॉन्ग बन के निकल सकें। सो, मैं सभी लेडीज़ को यही बोलना चाहूँगी कि अपनी लाइफ में आप डिसीज़न ले, अपने अच्छे के लिए अच्छा डिसीज़न ले, आप किसी के बारे में ना सोचे। आपको लगता है कि आपके ऊपर किसी तरह का अत्याचार हो रहा है, या आपकी लाइफ घुटन में है, या आपको कहीं खुशी नहीं मिल रही है, और तो आप सिर्फ और सिर्फ उस टाइम अपने बारे में सोचें। लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे, ये सोचने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। लोग है वो बोलते ही रहेंगे, आज नहीं कल बोल बोल के वो बंद हो जाएंगे। लेकिन जिस दिन आपने ये सोचना छोड़ दिया ना कि लोग क्या बोलेंगे, मैं सच बताती हूँ, आपकी लाइफ जो है वो उसी दिन ठीक हो जाएगी। सो, मेरी सभी लेडीज़ से यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ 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 आप खुश रहें, आपको जो करना है आप वो करें, अच्छे से अपनी लाइफ को स्पेंड करें। किसी से डरने की, किसी से भी आपको टेंशन, किसी भी चीज़ से आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। So happy women's day again. So thank you, thank you for watching me and please like and subscribe my.